हेलो फ्रेंड्स, चलिए आइए, जो कल मैंने एक वीडियो बनाया हुआ था चौबीस तारीख फर्स्ट शिफ्ट में जो math padagogy पूछी गई थी वर्ग दो वाले पेपर में, उसी का मैंने सेकंड शिफ्ट आज लिया है। तो जो math padagogy के जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उस पर प्रैक्टिस करते हैं। कल मैंने चौबीस तारीख को जो फर्स्ट शिफ्ट में पूछी थी पेडागॉजी, math padagogy, तो वो मैंने करवा दिया था। कंटेंट आप लोग कर लीजिएगा। यहाँ पे मैं पेडागॉजी पेडागॉजी करवा रही हूँ, ठीक। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन दिया था, गणितीय अवधारणा को छोटे हिस्सों में तोड़ना खाली स्थान कहा जाता है। जो गणितीय अवधारणा है, जो एक बड़ी समस्या होती है, तो उन समस्या, उस समस्या को छोटे छोटे खंडों में तोड़ तोड़ करके उसको सॉल्व करना, तो वह कौन सी विधि कहलाती है? संश्लेषण विधि, विश्लेषण विधि, आगमन विधि, निगमन विधि। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा विश्लेषण विधि। विस्तार करते हैं, यानी कि सूचनाओं को छोटे छोटे खंडों में तोड़ करके सॉल्व करते हैं। संश्लेषण में क्या करते हैं, जो छोटी छोटी समस्याएँ होती हैं उसे जोड़ करके जोड़ करके और संश्लिष्ट करते हैं उनको, ठीक है। आगमन विधि में आगमन विधि में उदाहरण से नियम की ओर चलते हैं, पहले उदाहरण देते हैं फिर नियम स्थापित करवाते हैं। आगमन विधि में और निगमन विधि में पहले नियम दे देते हैं और उसके बाद उदाहरण से क्वेश्चन या प्रॉब्लम सॉल्व करवाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संयोग अनुमान कंजक्चर एक कथन है जिसे हम जानते हैं कि यह सच है एवं गणितीय अंतर्ज्ञान पर आधारित है, और अगर हमने इसे साबित कर दिया, कोई एक अनुमान है, कोई एक अनुमान लगा रहा है, मतलब कोई एक अनुमानित समस्या है या कोई कॉन्सेप्ट है, तो यदि उसे हमने साबित कर दिया तो वह एक प्रकार का क्या बन जाता है? तो वह एक प्रकार की अवधारणा बन जाती है, स्वयं सिद्ध या सिद्धांत बन जाता है, प्रमेय बन जाती है, कथन बन जाता है। तो आंसर हो जाएगा प्रमेय बन जाती है। ये एकदम नाइन्थ की बुक में एज इट इज़ लाइन लिखी हुई है, यही लाइन सेम लिखी हुई है, और आंसर यहाँ पे प्रमेय हो जाएगा, वह प्रमेय बन जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, एमिकेबल नंबर की खोज किसने की थी? एमिकेबल नंबर की खोज किसने की थी? यूक्लिड ने की थी, थेल्स ने की थी, पाइथागोरस ने की थी, प्लेटो ने की थी। तो एमिकेबल नंबर की खोज पाइथागोरस ने की थी, ठीक है। पाइथागोरस, इन्होंने अपना फॉर्मूला भी दिया था, तो एमिकेबल नंबर की खोज पाइथा पाइथागोरस ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये ये आप कर लीजिएगा, कंटेंट दिया हुआ है। हाँ, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणित के अंतर्गत गणित के अंतर्गत साइकोमोटर गतिविधि से संबंधित है। उपरोक्त सभी, केवल रेखांकन या ड्राइंग, या केवल प्रा, प्राकलन या मैनिपुलेटिंग, केवल मॉडलिंग निर्माण या मॉडल मेकिंग। तो मॉडल मेकिंग भी साइकोमोटर और मैनिपुलेटिंग और ड्राइंग, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा जो उपरोक्त सभी दिया हुआ है। हाँ, नेक्स्ट चलते हैं।
नेक्स्ट में दिया हुआ है, ये ब्लूम की टेक्सोनॉमी से क्वेश्चन आया हुआ है। ब्लूम की टेक्सोनॉमी से बहुत क्वेश्चन आए हुए हैं हर जगह। तो यहाँ पे क्या पूछा है कि ब्लूम के वर्गीकरण के शब्द में संश्लेषण को खाली स्थान के रूप में संशोधित किया गया, जो संशोधित किया गया था तो संशोधित करके जो एक तो फर्स्ट आया था, जो पहले ही आया था, तो वो उन्नीस सौ छप्पन में आया था। कब आया था? उन्नीस सौ छप्पन में आया था। फिर इसको रिवाइज किया गया था दो हज़ार वन में। जब 2001 में इसे रिवाइज किया गया था तो संश्लेषण के स्थान पर क्या रखा गया था? विश्लेषण, मूल्यांकन करना, निर्माण करना या लागू करना। तो यहाँ पे संश्लेषण के स्थान पर निर्माण करना, क्रिएटिंग रखा गया था। चलिए आइए मैं आपको इसमें दिखा देती हूँ एक बार। हम्म, यहाँ पे देखिए ये दिया हुआ है ओरिजिनल डोमेन, ये दिया हुआ है और ये न्यू डोमेन दिया है। ओरिजिनल डोमेन यानी कि जो पहले आया हुआ था, ठीक है, ये संज्ञानात्मक डोमेन का ही है। ये 1956 में आया था और ये 2001 में रिवाइज्ड हुआ था। तो जो आया था डोमेन, इसमें देखिए ये knowledge, comprehension, application, analysis, synthesis और इवोल्यूशन। तो ये सिंथेसिस की जगह, सिंथेसिस की जगह ये क्रिएटिंग रखा गया है। ये इवोल्यूशन इधर आ जाएगा और ये एनालिसिस का वही है, ये सेम है। कॉम्प्रिहेंसिव अंडरस्टैंडिंग, नॉलेज को चेंज किया गया है याद करने में या रिमेम्बरिंग में, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ से क्वेश्चन पूछा हुआ था जो 2001 में रिवाइज हुआ था, तो संश्लेषण की जगह क्या रखा गया था। I think समझ में आ गया होगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए लेना हो तो। चलिए न आगे चलते हैं, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि गणित विज्ञानों की रानी है और संख्या सिद्धांत यानी नंबर थ्योरी गणित की रानी है, यह किनके द्वारा दिया गया था? गॉस के द्वारा, बेल के द्वारा, फिशर के द्वारा, बर्नार्ड थॉमस के द्वारा। तो यह गॉस के द्वारा दिया गया था। आपने कई बार पढ़ा है कि गणित को विज्ञान की रानी गॉस ने कहा है, लेकिन इन्होंने ये भी कहा है कि जो संख्या पद्धति है यानी नंबर थ्योरी है वो गणित की रानी है। गणित, गणित को विज्ञान की रानी कहा गया है और नंबर थ्योरी को गणित की रानी कहा है। किसने? गॉस ने। आगे चलते हैं, ये क्वेश्चन आप लोग करिएगा। और आगे यहाँ पे पेडागॉजी वाले क्वेश्चन ये है, तत्काल उद्देश्य के अंतर्गत वर्णित है भावात्मक पक्ष, संयोजी पक्ष, उच्चत्व पक्ष या संज्ञानात्मक पक्ष। तो तत्काल उद्देश्य, ठीक है, इमीडिएट ऑब्जेक्टिव, तो यहाँ पे संज्ञानात्मक पक्ष आंसर हो जाएगा।
आगे चलते हैं। आगे दिया हुआ है, वास्तव में अनुभव करने या शारीरिक गतिविधियों को करने से सीखते हैं गतिपरक शिक्षार्थी या श्रवणात्मक शिक्षार्थी, अनुक्रमिक शिक्षार्थी या दृष्टिक शिक्षार्थी। तो वास्तव में अनुभव करने और शारीरिक गतिविधि करके जो सीखते हैं तो वो कौन से होंगे? काइनेस्थेटिक, गतिपरक शिक्षार्थी। ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पे राइट हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन है यहाँ पे, तीन सौ ईसा पूर्व के दौरान महान स्कूल अलेक्जेंड्रिया का निर्माण खाली स्थान के द्वारा करवाया गया था। यूक्लिड के द्वारा, सिकंदर महान के द्वारा, पाइथागोरस के द्वारा, अरस्तु के द्वारा। तो जो स्कूल अलेक्जेंड्रिया का निर्माण था, महान स्कूल अलेक्जेंड्रिया, वो सिकंदर महान के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि यदि एक कोण, अच्छा ये संपूरक का दिया हुआ है तो आप लोग इसको कर सकते हैं। संपूरक यानी कि 180, तो ये बराबर होता है यानी इसका हाफ हो जाएगा तो 90, 90 क्या होगा, समकोण होगा, तो ये right angle, option number second यहाँ पे राइट हो जाएगा। यहाँ पे नेक्स्ट है, जब शिक्षार्थी अपनी परिभाषा, अवधारणा और सिद्धांत स्वयं बनाते हैं, यानी परिभाषा, अवधारणा, सिद्धांत स्वयं बनाते हैं तो वे निर्मित करते हैं परिशुद्धता, सामान्यीकरण यानी जनरलाइजेशन, यथार्थता यानी एक्यूरेसी और बारंबारता यानी फ्रिक्वेंसी। तो यहाँ पे जनरलाइजेशन यानी सामान्यीकरण निर्मित करते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, विषम को ज्ञात करें। यहाँ पे विषम को ज्ञात करना है तो क्या त्रिज्या, जीवा, त्रिभुज, बिंदु। तो यहाँ पे विषम को ज्ञात करना है तो यहाँ पे विषम ज्ञात करना है। अच्छा यहाँ पे विषम ज्ञात करना है यानी परिभाषित और अपरिभाषित के तौर पर दिया हुआ है। तो यहाँ पे जो बिंदु दिया हुआ है वह बिंदु दिया हुआ है ये अपरिभाषित है, तो यहाँ पे विषम हो जाएगा बिंदु। और ये जो तीन दिए हुए हैं ये परिभाषित वर्ड्स दिए हुए हैं, बिंदु अपरिभाषित है ना, फिक्स, कोई फिक्स नहीं है इसका, यहाँ पे बिंदु हो जाएगा। नेक्स्ट है, बच्चे की गिनने की क्षमता के लिए एक प्राथमिक शर्त है, इनमें से कोई नहीं, फर्स्ट ऑप्शन में दिया हुआ है। स्थान मान अवधारणा में प्रवाह हो, संख्या लेखन में प्रवाह हो, गिनने की क्षमता करना है, ठीक है, तो संख्या लेखन वाला तो नहीं होगा, ये नहीं होगा। स्थान मान अवधारणा में प्रमाण हो, वैल्यू कौन कौन प्लेस वैल्यू की बात कर रहे हैं तो प्लेस वैल्यू क्या करना है, गिनने की क्षमता में संख्या शब्द अनुक्रम के साथ प्रवाह हो। पहले तो ये होगा ना कि उसकी प्राथमिक शर्त पूछा है, यदि प्राथमिक शर्त नहीं होता तो ये वो कर सकते थे, लेकिन वो प्राथमिक शर्त पूछा है यानी कि पहले क्या होना चाहिए, तो जो शब्द संख्या शब्द अनुक्रम के साथ प्रवाह हो, एक के बाद दो आएगा, दो के बाद तीन आएगा, तीन के बाद चार आएगा, ऐसे ये, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पे दिया हुआ है, पाठ्यचर्या एक कलाकार है, यानी शिक्षक के हाथ में एक उपकरण है जो उसके स्टूडियो स्टूडियो को क्या कहा, विद्यालय में उसके आदर्शों के अनुसार उसकी सामग्री यानी छात्रों को ढालने के लिए यह कथन किन के द्वारा कहा गया है? यानी कि ने क्या कहा है, स्टूडियो विद्यालय को कहा है, सामग्री छात्र को कहा है और पाठ्यचर्या का कलाकार शिक्षक को कहा है। ये किसका कथन है? कनिंघम का है, एच रॉबर्ट बेक का है, डेरेक रोनेट्री का है, डब्ल्यू वॉल्टर कुक का है। तो ये कनिंघम ने कहा था। ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पे राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे दिया हुआ है, गणित के एक शिक्षक के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि उचित नहीं है क्योंकि यह वन मैन शो का रूप ले लेती है। वन मैन शो यानी कि वन वन वे कम्युनिकेशन यहाँ पे होगा, वन वे कम्युनिकेशन। तो वो कौन सी होगी? क्या व्याख्यान विधि है, अनुमानी विधि है, परियोजना विधि है, प्रयोगशाला विधि है? तो व्याख्या विधि में क्या होता है, शिक्षक व्याख्या देता है, लेक्चर देता है, ये वन वे कम्युनिकेशन होगा। तो यहाँ पे वही लिखा हुआ है, वन मैन शो का रूप ले लेती है, तो व्याख्या विधि। आगे चलते हैं। नेक्स्ट दिया हुआ है यहाँ पे भारतीय सांख्यिकी के जनक हैं, गौस हैं, एस पी गुप्ता हैं, पी सी महान नो नोबिस हैं, फिशर हैं। तो यहाँ पे पी सी महालनोबिस हैं भारतीय सांख्यिकी के जनक। चलिए ये ख़त्म हुआ। चौबीस तारीख के सेकंड शिफ्ट में इतने ही पीजी पेडागॉजी के क्वेश्चन पूछा था। अब नेक्स्ट पच्चीस तारीख को, पच्चीस तारीख को भी मैथ था, तो पच्चीस की फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट में कल और परसों ये करवा दूंगी मैं। तो जो जो math padagogy के जो क्वेश्चन होंगे वो यहाँ पे अपन सॉल्व करेंगे। चलिए, thank you for watching.